दोस्तों G S T R one जो आपकी रिटर्न है, काफ़ी इम्पोर्टेंट रिटर्न है, क्योंकि सामने वाला उसके बेसिस पर ही अपना आईटीसी लेता है। तो G S T R one में अब तो काफ़ी स्ट्रिक्ट जो है प्रोविजंस आ चुके हैं कि अगर आपने अपनी पिछली G S T R one file नहीं की है तो आप अपनी current G S T R one की फाइलिंग नहीं कर पाएंगे। लेकिन पहले आपके लिए इस तरह के जब स्ट्रिक्ट प्रोविज़न नहीं थे तो आप अपनी G S T R one की फाइलिंग लेट करते थे, ये सोच करके कि G S T R one के अंदर तो कोई लेट फ़ीस एप्लीकेबल है ही नहीं या लग ही नहीं रही है, तो G S T R one late भी हो तो उसमें आपका क्या नुकसान है। तो अभी जो है सोशल मीडिया पर एक नोटिस जो है वो शेयर किया जा रहा है कि G S T R one जो section thirty seven sub section four है उसको इम्प्लीमेंट किया गया है। Following the implementation of the amendment to section thirty seven sub section four G S T department issue कर रहा है late fees notice of G S T R one. अगर आपने अपनी G S T R one की फाइलिंग को लेट किया था तो उससे जुड़े नोटिस जो हैं वो आ रही है डिपार्टमेंट की तरफ से। इट हैज़ बीन ऑब्जर्व कि आपने G S T R one late file की but not paid late fee as per the G S T provisions. तो GST प्रोविजंस के अकॉर्डिंग लेट फ़ीस जो है वो आपने करेक्ट फाइल नहीं करी है, पे नहीं करी है, तो वो लेट फ़ीस जो है आपको पे करनी है। तो लेट फ़ीस के लिए आपका G S T R one में तो कोई भी ऑप्शन नहीं है कि आप G S T R one में पे करें। तो लेट फ़ीस के लिए अभी अगर आप अपनी थ्री बी में देखेंगे तो वहाँ पे बोला गया है कि आप अपनी जो G S T R one की लेट फ़ीस है वो आपकी अब थ्री बी के अंदर लग के आएगी। ये चेंजेस भी ऑलरेडी आपके साथ शेयर किए जा चुके हैं कि आने वाले समय में जो आपकी G S T R one late fees होगी वो आपकी थ्री बी में ही लग के आएगी। तो अभी तक तो ये लेट फ़ीस वहाँ पे लग के नहीं आ रही है, लेकिन आपकी जो लेट फ़ीस है वो आप पर एप्लीकेबल हो जाती है। ठीक है, तो जब भी G S T R one से जुड़ा आपके साथ हमने कोई भी अपडेट शेयर किया है, सी बी आई सी का कोई भी रिमाइंडर आता है, तो उसमें ये कंडी ये चीज़ें लिखी जाती हैं कि G S T R one पर लेट फ़ीस एप्लीकेबल है। अगर आप अपनी G S T R one को लेट करेंगे तो लेट फ़ीस डिपार्टमेंट आपसे कभी भी ले सकता है, क्योंकि लो के अंदर लेट फ़ीस तो एप्लीकेबल है, वो पे अभी आप नहीं कर रहे हैं या पोर्टल आपसे नहीं चार्ज कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि जी, जी लेट फ़ीस एप्लीकेबल नहीं है। लेट फ़ीस आपसे कभी भी ली जा सकती है और आने वाले टाइम में जो G S T R one की लेट फ़ीस है वो थ्री बी के अंदर लग करके आपसे ली जाएगी। तो इस तरह के नोटिस जो है सोशल मीडिया पर शेयर किए जा रहे हैं। अगर किसी को इस तरह का कोई नोटिस रिसीव हुआ है तो आप हमारे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके लिए एक अवेयरनेस वीडियो है। Thank you for watching.